डियर स्टूडेंट्स, थर्ड चैप्टर देख रहे हैं नियोजन यानी कि प्लानिंग। इसके बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर साथ साथ देखेंगे कौन कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहेंगे इस चैप्टर से। सबसे पहला क्वेश्चन है, नियोजन होता है, प्लानिंग इज. तो इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों के लिए चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, ढंग से पढ़ लीजिए। तो यहाँ पे अल्पकालीन, मध्यकालीन और दीर्घकालीन सारे होते हैं, हमने डिस्कस किया था सब्जेक्टिव में। तो आंसर हो जाएगा आपका सभी अवधियों के लिए, तो आपका डी ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा। दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। दूसरे क्वेश्चन में पूछा गया है, नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है, यह कथन किसका है? बहुत ही स्टेटमेंट आपसे पूछे जाएँगे, ध्यान रखना है आपको। तो स्टेटमेंट किसका है ये आपको बताना है। तो ये है एलन का, तो यहाँ पे सौ ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है आपका तीसरा क्वेश्चन। तीसरे क्वेश्चन में पूछा गया जॉर्ज और टेरी के अनुसार नियोजन के प्रकार हैं। तो टेरी के अनुसार नियोजन के कितने प्रकार हैं ये आपको बताना है। तो आंसर हो जाएगा आपके चार प्रकार हैं, सौ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन 2012 और 17 में आ चुका है, नियोजन होता है, प्लानिंग इज फॉर, तो किसके लिए नियोजन होता है? तो आंसर क्या हो जाएगा, भविष्य के लिए प्लानिंग होता है, इन फॉर फ्यूचर ओनली। उसके बाद में है नेक्स्ट आपका, प्लानिंग पास्ट के लिए नहीं होता, प्लानिंग पास्ट का आप कुछ भी नहीं कर सकते, इसलिए फ्यूचर के लिए होता है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका पांचवा क्वेश्चन, पांचवें में पूछा गया नियोजन है, प्लानिंग क्या है, 2012 और 2020 में क्वेश्चन आ चुका है, तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा आवश्यक है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, इसमें पूछा गया छठा, छठे में पूछा गया नियोजन सभी प्रबंधीय क्रियाओं का है, तो क्या है नियोजन सभी प्रबंधीय क्रियाओं का? तो आंसर हो जाएगा प्रारंभ और अंत दोनों हैं, तो यहाँ पर बिगिनिंग एंड एंड बोथ। उसके बाद में सातवां जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, इसमें केवल 26 क्वेश्चन देखेंगे हम। तो इसमें जो है सातवां क्वेश्चन पूछा गया नियोजन है, है प्लानिंग इज, तो प्लानिंग क्या है आपको बताना है। तो प्लानिंग क्या है आपको बताना है, अच्छी तरीके से ध्यान से सारे क्वेश्चंस को देखा करिए और फिर बताया करिए। तो यहाँ पर जो है लक्ष्य अभिमुखी है, उद्देश्य अभिमुखी है, मानसिक प्रक्रिया सभी है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, एक अच्छी योजना होती है, ए गोल गुड प्लान इज, तो जैक 2019 में पूछा जा चुका है, तो क्या होती है ये अच्छी योजना? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? तो आंसर आपका हो जाएगा जो है लोचपूर्ण यानी फ्लेक्सिबल, उसमें कभी भी चेंजेस किया जा सकते हैं, तो वो होती है अच्छी योजना। उसके बाद है नौवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नियोजन की सीमा नहीं है? तो कौन सी नियोजन की सीमा नहीं है ये आपको बताना है, तो आ जाएगा नियंत्रण का आधार जो है नियोजन की सीमा नहीं है। इसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां, इसमें पूछा गया बजट का अर्थ है, तो बजट रेफर्स टू, तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा आपका बजट? तो यहाँ पे यहाँ पे आंसर हो जाएगा आशान्वित परिणाम का अंकों में वितरण, तो द ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका ग्यारहवां, ग्यारहवें में पूछा गया नियोजन प्रबंध का चरण है, तो the planning is step of management, तो कौन सा चरण है ये नियोजन, नियोजन कौन सा स्टेप है ये आपको बताना है, हमने डिस्कस भी किया था, ये कौन सा चरण है आपका प्रथम चरण है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, तो यहाँ पर जो है नियोजन व्यापार के सभी बुराइयों का उपाय नहीं, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे रीजन क्या होगा इसका, तो आंसर आ जाएगा नियोजन सामान्यतः पक्षपातपूर्ण और समय खपत करने वाला होता है, प्लानिंग में समय लगता है। इसके बाद में नेक्स्ट जो है आपका तेरह नंबर क्वेश्चन, तेरह नंबर में आपसे पूछा गया है।
नियोजन है, प्लानिंग इज, तो नियोजन कैसा है, तो आपका क्या आंसर हो जाएगा, तो इसमें आपका राइट आंसर आपने सही सोचा है, द हो जाएगा, यानी कि इसमें से सभी है, लक्ष्य अभिमुखी, उद्देश्य अभिमुखी, मानसिक प्रक्रिया अभी अभी बताया था हमने। इसके बाद है डैश इज, यानी कि डैश एक ऐसी विधि है जो कार्य को पूरा करती है। कौन सी वो विधि है इसमें से जो कार्य को पूरा करती है, तो आंसर हो जाएगा प्रोसेस, प्रक्रिया। उसके बाद जो है आपका नियोजन में शामिल है, तो नियोजन में क्या शामिल है, क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है, सभी चीज़ें शामिल है, तो उपरोक्त सभी आ जाएगा। सोलहवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया नियोजन प्रबंध का कार्य है, तो नियोजन प्रबंध का कौन सा कार्य है ये पूछ रहा है, तो नियोजन प्रबंध का कौन सा कार्य है, तो ये नियोजन प्रबंध का जो है द्वितीय कार्य है। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नियोजन आधारित है, तो प्लानिंग इज बेस्ड ऑन, तो प्लानिंग किस पे आधारित है आपको अच्छी तरह से पता है, ये जो है आपके पास्ट में क्या हुआ था उसके आधार पर किया जाता है, तो भूतकाल पर, ठीक है। नियोजन किसके लिए किया जाता है, वो भविष्य के लिए, लेकिन किस पे आधारित होता है, ये भूतकाल पे कि पिछली क्या गलतियां करी हैं उसके हिसाब से जो प्लान बनाया जाता है। इसके बाद जो है नेक्स्ट आपका अट्ठारह नंबर क्वेश्चन इसमें पूछा गया जॉर्ज और आर टेरी के अनुसार नियोजन के प्रकार हैं, तो ये क्वेश्चन दोबारा पूछा जा रहा है, कितने प्रकार हैं, तो चार प्रकार हैं। इसके बाद में आपका कार्य कार्यक्रम का निर्धारण आवश्यक है वैज्ञानिक डैश के लिए, तो किसके लिए है, खाली स्थान यहाँ पे भरना है आपको। उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर आपको सही बताना है, क्या हो जाएगा, प्रबंध के लिए। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन, हेनरी फेयोल का जन्म हुआ था, तो आपको अच्छी तरह से पता है, ये क्वेश्चन फिर से पूछा जा रहा है फ्रांस के लिए, इस फ्रांस में। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति निर्धारण कार्य है, पॉलिसी डिटरमाइंड इज वर्क, किसका नीति निर्धारण कार्य है, तो सभी को पता है उच्च स्तरीय प्रबंध जो है सारे के सारे नीतियां बनाती है। उसके बाद है मानसिक खाली, मानसिक कार्य खालिस्तान है, तो मानसिक कार्य क्या है, तो आंसर हो जाएगा आपका उत्पादन। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, इसमें पूछा गया है वैज्ञानिक प्रबंध से श्रमिकों के पारिश्रमिक पारिश्रमिक में खालिस्तान होती है, तो आपको अच्छी तरह से पता है वृद्धि होती है, पारिश्रमिक बात कर रहा है, ध्यान रखना। और इसके बाद में शुरू में श्रमिकों द्वारा वैज्ञानिक प्रबंध का खालिस्तान किया गया, तो क्या किया गया था, तो आपको अच्छी तरह से पता है उसका पक्ष लिया गया था, यानी पक्ष किया गया था। उसके बाद पच्चीसवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया वैज्ञानिक प्रबंध का मूल आधार है, तो आपको अच्छी तरह से पता है वैज्ञानिक प्रबंध का जो मूल आधार है वो क्या है आपका, मानसिक क्रांति। और इसके बाद में जो है सोलवा क्वेश्चन, छब्बीसवां क्वेश्चन, वैज्ञानिक प्रबंध स्वामियों के खालिस्तान हैं, तो किसके, उनके विरुद्ध हैं या पक्ष में है, तो हमने डिस्कस किया था ये पक्ष में है। तो ये है आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगले वीडियो में हम बात करेंगे ऑर्गेनाइजिंग यानी संगठन जो चैप्टर है आपका फोर्थ नंबर, उसके MCQs के। आसानी से आप इन सभी को एक बार देखेंगे आपको सब कुछ याद हो जाएगा, और रिवाइज ज़रूर कर लें एक बार, ताकि आप जब एग्जाम में जाएं तो आपसे कोई भी गलती ना हो। अपने दोस्तों को लाइक करना और अपने दोस्तों को शेयर करना और ख़ुद लाइक करना भूले ना, और सभी के साथ में इस चैनल पर बने रहें ताकि आपकी हम मैक्सिमम हेल्प कर पाएँ। हर चीज़ आपके लिए अपलोड की जा रही है, बस अगर आप चैनल की प्लेलिस्ट देखते हैं तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। Thank you very much. On screen आ रहा है प्लेलिस्ट, इसको जरूर देखिए।